जूता उठा लेते हैं नीतीश कुमार, सर पर रखते हैं। बिहार भाजपा को तो कई बार मैंने कहा कि लतखोर पार्टी हो गई है यहाँ बिहार भाजपा। लालू यादव का चारा घोटाला 800 करोड़ का था, ये 8000 करोड़ डकार करके उप, नीति उपदेशक बने हुए हैं। हमारे ऊपर तो किडनैपिंग का केस कराया नीतीश कुमार।
बिहार में बंगला को लेकर सियासत है। BJP के जो बिहार के जो दो डिप्टी सीएम हैं, रेणु देवी और तारकिशोर प्रसाद को जो नोटिस भेजा गया है और जुर्माना लगाया गया, वहीं इस पूरे मामले को लेकर रेणु देवी और जो तारकिशोर प्रसाद है वो काफ़ी गुस्से में है। उन्होंने सीधे तौर पे कहा कि कई ऐसे भी लोग हैं जो किसी पद पे नहीं है, लेकिन वो आठ महीने नौ महीने से बंगले में रह रहे। आखिर नीतीश कुमार क्यों कार्रवाई नहीं कर रहे हैं, भवन निर्माण विभाग जो है वो क्यों कार्रवाई नहीं कर रहा। और उसके बाद आज महागठबंधन की ओर से कहा कि ये वही BJP है जो रामविलास पासवान जी का बंगला खाली कराने का काम किया था।
नीतीश कुमार के कहने पर ही, नीतीश कुमार के प्रभाव में भाजपा के लोग बहुत रहे हैं, इसीलिए भाजपा को आज सब लोग चुनौती दे रहा है। आज जरूरत है ना चिराग पासवान की। ये लोग इनकी इनका मुंह नहीं खुलता था, इन लोगों को उसी समय बोलना चाहिए था, तारकिशोर प्रसाद को बोलना चाहिए था, गलत काम कर हो रहा है उसका विरोध करना चाहिए था। आज नीतीश कुमार तो राजा की तरह बिहेव किए, मंत्री लोगों का मुंह छुप था। तो हम तो व्यक्तिगत कोई लड़ाई नहीं थी। लोकतंत्र में जो लोकतंत्र की कमजोरी है यही है कि सत्य के साथ खड़ा होइए, पूरे तौर पर नहीं खड़ा होइए, कुछ तो खड़ा होइए। भाजपा के लोगों ने ही आ, इनको उस समय समझना चाहिए था कि इनके मेंटर थे जॉर्ज फर्नांडिस, जो विचारों के प्रकाश पुंज थे, उनके साथ कितना बड़ा अन्याय किया और इनको माथा पर लेकर के नीतीश कुमार को घूम रहे थे। हम लोगों को तो अभी भी डर लगता है कि कब, इसलिए बीच का रास्ता अख्तियार करना चाहिए, कब नीतीश कुमार भाजपा में चले जाएंगे कोई नहीं जानता है। नीतीश कुमार सिर्फ कुर्सी के लिए बने हैं और भाजपा के लोग स्वीकार कर लेंगे। इसलिए आ, भाजपा में नरेंद्र मोदी ने कुछ बड़ा काम किया है, लेकिन बिहार भाजपा को तो कई बार मैंने कहा कि लतखोर पार्टी हो गई है यहाँ बिहार भाजपा। अब चले जाएंगे, कल चले जाएंगे तो हम लोगों को सोचना पड़ेगा। हम तो व्यक्तिगत तौर पर कई बार कह चुके हैं पब्लिक डोमेन में कि जिधर नीतीश रहेंगे उधर अरुण कुमार नहीं रहेंगे। चूंकि मैं मानता हूं कि बिहार में इतना बड़ा जालसाजी का कोई जाल बिहार को बुना। अभी यूपीएससी का रिजल्ट आया है, बीपीएससी का चौसठवीं का अभी रिजल्ट आया है, जो कट ऑफ मार्क के नीचे जो कैंडिडेट है वो पास कर गया।
जो एलिजिबल नहीं है मेन परीक्षा में जाने का, वो पास कर गया, उसका रिजल्ट हो गया। यह हमारे पास डॉक्यूमेंट बच्चों ने भेजा है। और मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहता हूं, इतना गंदा आदमी जो राज्य को इतना बर्बाद कर दे, जो मजिस्ट्रेट कल इस जाली तरीके से चुन करके जाएगा, किसी को न्याय देगा क्या? जो पैसा दे करके जा रहा है, जो डीएसपी सारे कुकर्मों में फंसा था, उस पर क्या कार्रवाई हुई? और ऐसे तत्व उस सरगना का जो मुख्य है, एक आईएएस ऑफिसर जिसको नीतीश कुमार ने लाया है यही कुकर्म कराने के लिए, उस पर कौन सी कार्रवाई हो गई? और इसीलिए चौसठवीं की परीक्षा में भी इतना घोर अत्याचार हुआ है, इसलिए इस चुनाव उनाव में तो बहुत इंटरेस्ट भी नहीं रहता है। अब बिहार की आवाम और मुकेश सहनी ऐसी सड़ी गली व्यवस्था को लेकर के नाचें तो नाचें, अरुण कुमार को डर नहीं है। ये बिहार को गर्त में एक ही आदमी से उम्मीद है हमको, चिराग पासवान से, और इसीलिए सब कुछ छोड़कर, हमारी पार्टी थी, हमने मर्ज करा दिया, और सब कुछ छोड़ करके अंतिम सांस तक हम लड़ाई लड़ेंगे। जो लोग भी लड़ेगा नीतीश कुमार के खिलाफ, इतना बड़ा अराजक सृजन घोटाला, लालू यादव का चारा घोटाला 800 करोड़ का था, ये 8000 करोड़ डकार करके उप, नीति उपदेशक बने हुए हैं। और मुकेश सहनी चल रहे हैं बड़ा सब अति सिखाने, राजनीति के पुरोधा बने हुए हैं।
यह आखिरी सवाल है, आप इस बात को स्वीकारते हैं ना कि नीतीश कुमार कुर्सी के लिए कभी राजद के साथ, कभी BJP के साथ, अगर फिर उनको खतरा महसूस होगा राजद से तो वो फिर BJP के साथ आएंगे और बिहार BJP के लोग उन्हें स्वीकार लेंगे, इस बात को मानते हैं ना?
अरे जूत, जूता उठा लेते हैं नीतीश कुमार, सर पर रखते हैं, बंद कमरा में।
अगर फिर आ जाएंगे तो स्वीकार लेंगे ना बिहार BJP, ये बात आप मानते हैं?
हमको, हम ये व्यक्तिगत मेरा हंच कहता है कि BJP स्वीकार कर सकती है, इसलिए हम अलर्ट हैं।
तो चिराग पासवान का भी तो हमेशा इस्तेमाल करते रही। 2020 में यही चिराग पासवान है नीतीश कुमार को कमजोर किया, आज जब जरूरत हुई तो फिर चिराग, चिराग पासवान को बुला लिया।
नीतीश कुमार को कमजोर नहीं किए, सत्य के साथ खड़े हुए। ये लोग सोच रहे हैं कि नीतीश कुमार को कमजोर किए, जनता ने निर्णय लिया, एक विकल्प दिया और जनता इस विकल्प की ओर बढ़ रही है।
नहीं, जनता ही कमजोर की।
भारतीय जनता पार्टी ने गलती की, ये इतने बड़े भ्रष्टाचार पर आज भी आ, कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। इसलिए हमको डाउट हो रहा है कि सृजन घोटाले के मुख्य केपी रमैया क्या थे? केपी रमैया को तो इस्तेमाल किया, केपी रमैया आज भागे फिर रहे हैं।
ऐसे दस कलेक्टर हैं जो भाई मुख्यमंत्री वैसे लोगों के घर में जा करके सोए, भोजन करे, जो इन सारे कुकर्मों में शामिल था, जो कैग है, जो वित्तीय अनुशासन की सबसे बड़ी संस्था है भारत सरकार की, वो कह रहा है कि आपका पैसा, टैक्स का पैसा आपको जो वित्तीय मैनेजमेंट के लिए दिया गया है, वह बाजार में घूम रहा है, वो पैसा वह करोड़ों में है, और आप उस फाइल पर आठ साल बैठे रहें, इसमें जांच की क्या जरूरत है? मुख्यमंत्री को जेल भेजना चाहिए। नैतिक नैतिक बल इनके साथ नहीं है, कभी नहीं है। अरुण कुमार को छाती तोड़ने के सवाल पर उस केस का कितना मॉनिटरिंग हो रहा है, इनका एक शिखंडी जो है वो इधर उधर घूम करके मैनेज करके आ, तीन साल की सजा हमको कराया कि अरुण कुमार चुनाव नहीं लड़ें। अरुण कुमार चुनाव नहीं लड़ेंगे, लेकिन अरुण कुमार ऐसे सैकड़ों लोगों को पैदा कर दें कि इन राक्षसों को जो बिहार को लूटा है, इसकी चिंता नहीं है। हमारे ऊपर तो किडनैपिंग का केस कराया नीतीश कुमार, इन्हीं शिखंडियों के सहयोग से हमने केस किया इन लोगों पर भी। इसलिए हम लड़ाई के लिए तैयार हैं। नीतीश कुमार माइनस बिहार बच जाएगा, नीतीश कुमार सत्ता में रहे तो। और ये पाप में भाजपा भी हिस्सेदार है, इस बार जनता भी भाजपा से भी हिसाब लेगी यदि नीतीश कुमार को पुनः वापस लिया। मैं खुली चुनौती देता हूं।
देखिए, सीधे तौर पे जहानाबाद के पूर्व सांसद अरुण कुमार थे। कुढ़नी में जो चुनाव होगा त्रिकोणीय मुकाबला होगा, लेकिन नीतीश कुमार से आर पार की जो लड़ाई है वो अरुण कुमार की बदस्तूर जारी रहेगी। रोहित, Natraj news, पटना।